आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Turkish Bread की रेसिपी। ऊपर से दिखने में ये रोटी जैसा दिखेगा, लेकिन अंदर से इसका टेक्सचर जो है वो एकदम ब्रेड जैसा सॉफ्ट और फ्लफी रहेगा। बनाना तो इतना आसान जैसे बच्चों का खेल, और वो भी बिना ओवन के घर के तवे पे बनाएंगे।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Turkish Bread बनाने के लिए एक बर्तन में हम एक तिहाई कप हल्का गर्म यानी गुनगुना पानी ले लेंगे। फिर हम इसमें आधी छोटी चम्मच चीनी डाल देंगे। पानी में हम चुटकी भर आटा या मैदा डाल देंगे। ये ईस्ट को एक्टिवेट होने में मदद करता है। फिर हम इसमें एक छोटी चम्मच ड्राई एक्टिव यीस्ट डाल देंगे। अगर आपके पास ईस्ट नहीं है तो उसका तरीका भी मैं आपको बताऊंगी कि बिना ईस्ट के आप इसे कैसे बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे ढक के सात मिनट के लिए रख देती हूँ। अगर आपका ईस्ट एक्टिवेट नहीं होता है तो आगे के प्रोसेस में नहीं जाए, क्योंकि आपके जो ब्रेड है वो सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे सात मिनट हो चुके हैं और ये देखिए झाग जैसा ऊपर दिख रहा है, मतलब ईस्ट हमारा एक्टिव है। अगर ईस्ट जैसे आपने डाला है वैसे ही है, मतलब एक्टिव नहीं हुआ है, तो आप आगे का प्रोसेस नहीं करें। अब हम इसमें डाल देंगे दो कप मैदा। आप चाहिए तो आटा मैदा दोनों मिला के इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सिर्फ आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच नमक डाल दें और इसके बाद एक चम्मच Olive oil या नॉर्मल cooking oil डाल देंगे। अब हम इन सबको मिला देंगे। अगर आपके पास ईस्ट नहीं है तो आप उसकी जगह एक चौथाई कप दही ले लें, एक चौथाई छोटा चम्मच उसमें बेकिंग सोडा और आधी छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर डाल दें दो कप मैदा के लिए। और बेकिंग पाउडर भी नहीं है ना तो बस दही और सोडा को मिक्स करें, लेकिन सोडा जो है वो एक चौथाई छोटा चम्मच ही इस्तेमाल करें। अब हम इन सबको ऐसे मिला देंगे और इसके बाद दूध या पानी जिससे आपको पसंद है उससे आप गूंद सकते हैं। दूध से ये रोटी ज़्यादा सॉफ्ट बनती है तो मैं यहाँ पे दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। ध्यान रखिए ये डो बहुत जल्दी सॉफ्ट होता है, इसलिए दूध या पानी धीरे धीरे करके आप इसमें मिलाएं। और जैसे ही आप इन सबको ऐसे मिला देंगे ना, तब हम लास्ट में क्या करेंगे कि थोड़ा सा तेल डाल के डो को स्मूथ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप दूध लिया था जिसमें इतना बच गया है। तो लास्ट में एक चम्मच Olive oil या ऐसे cooking oil डाल के आप इसे ऊपर से स्मूथ कर दें। तो यहाँ पे ये देखिए ऐसे मैंने मिला दिया। अब हम डो को ऐसे उल्टा साइड से टक कर देंगे और उसके बाद एक घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए रख देंगे। तो डो को ना आप गर्म जगह पे रखेंगे तो ये जल्दी फर्मेंट हो जाएगा। तो अगर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये जो डो है वो अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी के दुगना हो जाएगा। अगर आप बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर दही इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये थोड़ा सा कम फर्मेंट होगा। तो बस दोनों में इतना ही फ़र्क है कि ये इसकी बहुत अच्छी लेयर निकालता है ईस्ट, और सोडा वगैरह थोड़ा सा कम फूलता है। तब हम इसे ढक के एक घंटे के लिए रख देंगे और उसके बाद इसकी रोटी बना लेंगे। अगर आप इसे गर्म जगह पे रखेंगे तो ये बहुत जल्दी फर्मेंट होगा। तो आप चाहिए तो इसके ऊपर ब्लैंकेट भी रख सकते हैं, उससे ये जल्दी फूल जाता है। तो एक घंटे बाद ये हमारा जो डो है वो फर्मेंट हो चुका है, ये देख सकते हैं आप। तो अगर आप ईस्ट या बेकिंग सोडा ज़्यादा डालेंगे तो ये बहुत ज़्यादा फूलता है, लेकिन उसका टेस्ट जो है वो ऐसे रोटी में आएगा। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि ईस्ट का भी इस्तेमाल कम करें और सोडे का भी इस्तेमाल कम करें, जिस भी चीज़ से आप बना रहे हैं। तो ये हमारा डो जो है वो अच्छे से फूल गया है। तो अब हम इसे वापस एक बार ऐसे गूंद लेंगे ताकि इसके अंदर जो एयर बबल्स है वो निकल जाए।
तो अब हम चलते हैं रोटी बनाने के प्रोसेस में, यानी turkish bread बनाने के प्रोसेस में। तो इसके लिए थोड़ा सा सूखा मैदा या आटा स्प्रिंकल करें और उसके बाद डो को हम एक बार ऐसे गूंद लेंगे। ये देखिए, थोड़ा सा स्मूथ कर दें और अब हम इसकी बराबर साइज़ की लोई बना लेंगे। तो जितनी बड़ी आपको ये ब्रेड बनानी है उसके हिसाब से आप ये लोई ले लें। तो हमने इसमें मैदा इस्तेमाल किया है, तो आप इसे बहुत ज़्यादा बड़ा रोल करेंगे तो श्रिंक होके वो वापस छोटा हो जाएगा। तो मैं सजेस्ट करूँगी कि मीडियम साइज़ की लोई बनाएँ और इसके बाद इसे रोल कर लें। हमारे यहाँ जो naan या kulcha बनता है वो ऑलमोस्ट सिमिलर प्रोसेस से बनता है, बस उसे उल्टे तवे पे सेकते हैं। अगर आप Pita bread खाना पसंद करते हैं तो वो भी सेम प्रोसेस से बनता है, बस उस डो को कम फर्मेंट करते हैं और थोड़ा कड़ा सेकते हैं ताकि इसमें पॉकेट्स बन जाए। Turkish Bread बनाते वक्त आप इसे थोड़ा थिक रोल करें, क्योंकि ये रोटी ना ऐसे ब्रेड के जैसे मोटी होती है और उतनी ही मुलायम और फ्लफ़ी होती है। तो यहाँ पे मैंने इसे रोल कर लिया है। अब हम क्या करेंगे ना कि थोड़ा सा पार्सले या धनिया पत्ता लेंगे और इसे हम ऐसे कट कर लेंगे। तो टर्किश वाली रेसिपी में पार्सले का इस्तेमाल होता है, आप चाहिए तो इसकी जगह अगर आपके पास पार्सले नहीं है तो धनिया पत्ता का इस्तेमाल कर सकते हैं इंडियन फ्लेवर के लिए। तो यहाँ पे इसे बारीक काट ले और इसके बाद इसमें चिली फ्लेक्स और बटर के साथ इसे मिला दें। हमें इसे ना रोटी के ऊपर ऐसे ब्रशिंग करनी है, उससे इस ब्रेड का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तब हम इसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स और इसके साथ एक बड़ा चम्मच बटर डाल देंगे। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो उसकी जगह लाल मिर्च का पाउडर डालें और बटर नहीं है तो उसकी जगह घी डालें, दोनों चलेगा। तब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। तो ये हमने ब्रशिंग के लिए ये चीज़ें रेडी कर ली है। अब हम चलते हैं रोटी को सेकने के प्रोसेस में, यानी ब्रेड को सेकने के प्रोसेस में। तो तवे पे तेल, बटर, घी कुछ भी नहीं डालना है, गैस का फ्लेम धीमा रखना है और धीमी आंच पे इसे अच्छे से सेक लेना है। ध्यान रहे कि हमने इस रोटी को थोड़ा थिक रोल किया है, तो आप इसे थोड़ा पेशेंस के साथ पकाएं और ये ना ऐसे फूल जाती है पूरा। ये देखिए, तो जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपको Pita bread बनाना है तो धीमी आंच पे आप इसे सेकें तो ये थोड़ी कड़ी हो जाएगी और इसके पॉकेट जो है वो थोड़ी कड़े निकलेंगे, तो आप उसमें स्टफिंग कर सकते हैं। लेकिन ये वाली रोटी हमें नरम बनानी है तो गैस का फ्लेम लास्ट में तेज़ किया और इसके बाद ऐसे पका के निकाल लिया। तो हमने ये जो ब्रशिंग वाला मटेरियल रेडी करके रखा है ना, इससे इसके ऊपर ऐसे ब्रश कर देंगे। तो naan या kulcha में नॉर्मली हम ऐसे ही करते हैं ना, लेकिन ये वाली रोटी बिल्कुल अलग है, बहुत ही नरम, बहुत ही मुलायम, बहुत ही फ्लफी रहती है। ये रोटी बनने के घंटों बाद भी ऐसे ही सॉफ्ट और मुलायम रहती है। तो आप इसे किसी पार्टी के लिए एडवांस में भी बना के रख सकते हैं और गर्मा गर्म तो इसके खाने का मज़ा ही अलग है। अगर आपको गार्लिक का फ्लेवर पसंद है तो आप ये जो बटर है ना, इसमें थोड़ा सा क्रश किया हुआ गार्लिक डाल दें और उसके बाद इसके ऊपर लगा दें, तो इसके खाने का मज़ा और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये हमारी बहुत ही आसान Turkish Bread जो है वो बन के तैयार हो गई है। आप इसे अपने किसी भी पसंदीदा सब्जी के साथ सर्व करें। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो पनीर के साथ सर्व करें या फिर दम आलू के साथ, और अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो इसे चिकन करी के साथ सर्व करें, बहुत ही डिलीशियस लगता है। और यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि इस रोटी को बनाए हुए आधी घंटा हो चुका है, उसके बाद भी ये कितना ऐसे मुलायम है। ये देखिए, ऐसे फ्लफी सॉफ्ट और अंदर का टेक्सचर जो है वो एकदम ब्रेड जैसा आता है, जैसे हम ब्रेड बेक करते हैं ना वैसे वाला, है ना। तो आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।